राजधानी ranchi में अपराधियों का इतना मनोबल बढ़ गया है कि अब पुलिस वाले को भी नहीं छोड़ रहे हैं। ranchi के इसी ढीबढी पुल के पास एसएसपी आवास में कार्यरत एक जवान की अपराधियों ने बाइक लूट ली। दरअसल एसएसपी आवास में कार्यरत जवान रात नौ बजे ड्यूटी कर लौट रहा था और हटिया के बसारगढ़ स्थित अपने घर इस रास्ते से लौट रहा था। तभी अरगोड़ा चौक के पास उसे दिखा कि एक बाइक सवार से कुछ लोग जबरदस्ती कर रहे हैं। जब वह अपनी गाड़ी वहां पर धीरे किया तभी जो अपराधी थे इसके तरफ जो लूझने लगे। तब ये इसी रास्ते से होकर जो जवान है वह भागने का प्रयास किया। तभी अपराधियों ने पीछा कर कर और उस जवान की बाइक लूट ली और बाइक लेकर फरार हो गए। और जो अपराधियों के पास जो बाइक था वो बाइक यहीं पर छोड़ दी। पूरे मामले को लेकर ranchi के डोरंडा थाने में मामला दर्ज किया गया है और पुलिस ने अपराधियों की वो बाइक भी जब्त कर ली है। जो जानकारी मिली है उसके अनुसार जो बाइक पुलिस ने जब्त की है वह भी चोरी की बाइक है। अब पुलिस इस मामले में छानबीन कर रही है और पता करने की कोशिश कर रही है कि आखिर कौन थे वो अपराधी जो पुलिस वाले की बाइक को लूट लिए। अब आप समझ सकते हैं कि आखिर राजधानी ranchi में अपराधियों का कितना मनोबल बढ़ा है। दरअसल ये जो सड़क है ये वी वी I P सड़क है। इसी सड़क से मुख्यमंत्री, मंत्री, तमाम विभाग के सचिव, पदाधिकारी गुजरते हैं। ये हरमू बाईपास रोड की सड़क बहुत ही व्यस्ततम सड़क है, रात भर इसमें गाड़ियां चलती है। फिर भी अपराधियों का दुस्साहस देखिए कि वह पुलिस वाले की बाइक लूट लेते हैं। दरअसल जिस पुलिस वाले की के साथ ये घटना घटी है उनका नाम दीपक सिंह है और वह ranchi के एसएसपी आवास में साइबर सेल में कार्यरत थे। वह सादे लिबास में थे, पुलिस ड्रेस में नहीं थे, उनके शरीर पर वर्दी नहीं थी। हो सकता है कि अपराधी उसे पहचान नहीं पाए होंगे, लेकिन दीपक सिंह ने हिम्मत दिखाई और यही वजह है कि जो एक बाइक को रोककर तीन चार लोग उसे लूटने का प्रयास कर रहे थे या लूटने के प्रयास का एक नाटक रच रहे थे और उन्होंने समझा कि किसी के साथ कोई घटना घट रही है और उन्होंने अपनी गाड़ी धीरे की और जब गाड़ी गाड़ी उन्होंने धीरे की तब अपराधी इनकी बाइक के तरफ दौड़ने लगे। तभी वह इसी रास्ते से होकर भागने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन अपराधी उन्हें छोड़े नहीं और पीछा करते हुए इसी डिबडी पुल के पास आ, उनकी गाड़ी को रोका, उनके साथ ज़बरदस्ती की और गाड़ी से उतर जाने की धमकी दी और नहीं तो जान से मारने की धमकी दी। और यही वजह है कि जो जवान थे जो एसएसपी आवास में कार्यरत हैं उन्होंने अपनी बाइक छोड़ दी और जैसे ही उन्होंने अपनी बाइक छोड़ी अपराधी उनकी बाइक लेकर इसी रास्ते से होकर आगे की ओर जो है फरार हो गए। पुलिस फिलहाल ranchi के डोरंडा थाने में मामला दर्ज करके इस पूरे मामले की छानबीन में जुटी है। अब तक जो जानकारी निकलकर सामने आई है इस मामले में कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। पुलिस के पास जो बाइक है, जो अपराधी एक छोड़कर भागे थे, वही बाइक मिली है और जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार वो बाइक भी चोरी की ही बाइक थी। तो अब कई पहलुओं पर और जो रास्ते में आसपास सी सी टी वी कैमरे लगे हैं उसके सहारे से पुलिस अपराधी तक पहुंचने की कोशिश में लगी हुई है।
The follow up dot in. Like, share, and subscribe. w w w dot the follow up dot in.